इस फार्मूलेशन जो कि मसाला अगरबत्ती मशीन से कैसे बनाने का जो प्रोसेस होगा, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होंगे, कितना कितना कॉम्पोजिशन में हमें मटेरियल्स लेने होंगे, उसके बारे में जो है बात करेंगे। और ये टॉपिक और ये फार्मूलेशन देने से एक चीज़ तो क्लियर है कि आज मैं गाली खाने वाला हूँ, क्योंकि इसका जो फार्मूलेशन है काफ़ी सारे लोग जो है वो सीक्रेट रखते हैं, बताना नहीं चाहते। और जो है ये फार्मूलेशन सिर्फ मैं आपके लिए ही कर रहा हूँ, बाकी लोग गाली दे या ना दे वो अलग सी चीज़ें हैं। और कुछ कैटेगरीज में दिखाता हूँ। तो ये है हमारे पास मसाला अगरबत्ती की कुछ स्टिक्स। सो जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे, तो ये इसी फार्मूलेशन से जो अभी रिसेंट में मैं आपको बताऊंगा जो फार्मूलेशन है उसके कंपोजिशन, उसी तरीके से ये जो है स्टिक्स मैंने बनाई हुई है। और देखो फुल नेचुरल फॉर्म में है, अभी भी ये गीली अगरबत्ती देखो अभी यहीं से टूट गई है। सो, जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे मसाला अगरबत्ती का मशीन मेड फार्मूलेशन। और इस टॉपिक के लिए इतने सारे लोगों ने कमेंट्स किए, इतने सारे लोगों ने कमेंट्स किए कि पूछो ही मत। लोगों को ऐसा क्या हो गया कि लोगों को खाली मसाला अगरबत्ती मशीन से कैसे बनाएं इसका फार्मूलेशन चाहिए। आप स्टार्टिंग के तीन चार वीडियोस खोल के देखिए, उसमें पूरे के पूरे कमेंट्स जो है मसाला अगरबत्ती मशीन मेड से कैसे बनाने का प्रोसेस है उसके बारे में है कि हमें मशीन मेड में कैसे किस तरीके से बनाना होगा, उसका फार्मूलेशन क्या होगा, क्या क्या चीज़ें हमें ऐड करनी होगी। सो, आज की इस वीडियो में हमारा फुल ट्यूटोरियल होगा मसाला अगरबत्ती और मशीन मेड, और इसके जो फार्मूलेशन हो गए, इसके जो इंग्रेडिएंट्स हो गए, कौन कौन से पाउडर्स, मटेरियल, कंपोजिशन क्या क्या होने वाला है उसके बारे में आज का हमारा वीडियो रहेगा। और ये टॉपिक और ये फार्मूलेशन देने से एक चीज़ तो क्लियर है कि आज मैं गाली खाने वाला हूँ, क्योंकि इसका जो फार्मूलेशन है काफ़ी सारे लोग जो है वो सीक्रेट रखते हैं, बताना नहीं चाहते। लेकिन मैं आपके लिए और और जो है ये फार्मूलेशन सिर्फ मैं आपके लिए ही कर रहा हूँ, बाकी लोग गाली दे या ना दे वो अलग सी चीज़ें हैं। लेकिन मेरा जो ओपिनियन है कि ये है कि लोगों को भी कुछ चीज़ें जो है सीखने को ज़रूर मिले। और कुछ कैटेगरीज में दिखाता हूँ। तो ये है हमारे पास मसाला अगरबत्ती की कुछ स्टिक्स। सो जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे, तो ये इसी फार्मूलेशन से जो अभी रिसेंट में मैं आपको बताऊंगा जो फार्मूलेशन है उसके कंपोजिशन, उसी तरीके से ये जो है स्टिक्स मैंने बनाई हुई है। और देखो फुल नेचुरल फॉर्म में है, अभी भी ये गीली अगरबत्ती देखो अभी यहीं से टूट गई है, जहाँ तक आपको दिखेगा। सो ये एक परफेक्ट फार्मूलेशन होगा। हाँ, ये डिपेंड ये करेगा कि आपके बनाने का तरीका किस तरीके से। तो जो है टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। 75% लोग जो है चैनल्स देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, इसके लिए मैं धन्यवाद कहूँगा, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिए ताकि जो वीडियोस हम बना रहे हैं उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले।
और दूसरी चीज़, अगर ये वीडियोज़ आप पूरा नहीं देखोगे तो कुछ भी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगी। बाद में आप मुझे भी गालियाँ दोगे कि क्या फार्मूलेशन आपने बताया है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए, एक एक टॉपिक समझिए, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स कितने रेशियो में हमको लेना होगा और उस बनाने के प्रोसेस को पूरी तरीके से आप देखिए। हंड्रेड परसेंट ये सक्सेसफुल फार्मूलेशन आपके लिए होगा। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारी जो है मसाला अगरबत्ती रेडी हुई है। एक फॉर्म आपको दिखाता हूँ मैं इसकी नेचुरलपन की, जो एक नमी होती है जो मसाला अगरबत्ती को एक्सपर्ट करती है, मतलब अच्छे से अच्छा तरीके से नेचुरल फॉर्म में बना के रखती है। सो कुछ इस तरीके से आप देखोगे तो अभी भी ये पूरी नेचुरल है, जैसा कि आपको देखने को मिलेगा। स्क्रीन में थोड़ा सा पास में लाके देखता हूँ कैमरे के, तो आपको ये चीज़ें दिखेंगी। सो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं और कुछ मैं हाथ से ही अभी आपको तोड़ के ये दिखा देता हूँ। सो देखिए आप, ये अगर ये सूखी हुई होती तो टूटती नहीं, या तो ये देखिए आप, अभी हाथ से मैंने इसे मसला और मसलने के बाद ये देखिए पूरी तरीके से ये हाथ से मसलने के बाद देखिए आप मसाला इसका पूरा बराबर आ, मेरे हाथ में पूरी तरीके से लग चुकी है। सो ये होती है मसाला अगरबत्ती की खासियत। और इस खासियत में क्या है, लोग इतने पागल हो चुके हैं कि सबको ये फार्मूलेशन चाहिए। मसाला अगरबत्ती की एक सबसे बड़ी खासियत है जो कि इसका जो फ्लोरल नोट होता है, जो खुशबू होती है वो काफ़ी यूनिक होती है और काफ़ी स्वीट फ्रेगनेंस आता है और लास्टिंग, लोगों को लगता है कि कुछ खास चीज़ें, कुछ अलग सी चीज़ें जल रही हैं। तो इस कारण से जो है मसाला फ्लोरा बत्ती जो है फेमस है। और ये जो स्टिक्स है अभी हमारा सैंडलवुड जो है मैंने बनाई हुई है और काफ़ी अच्छा इसमें फ्रेगनेंस है। तो सबसे पहले जो है हम बात करते हैं अपने टॉपिक को लेकर। सो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स होगा, सबसे पहले आपको लेना होगा ब्लैक प्रीमिक्स। ब्लैक प्रीमिक्स हमारा होगा 500 ग्राम। ब्लैक प्रीमिक्स आपको लेना होगा, जो प्रीमिक्स हम ब्लैक अगरबत्ती बनाते हैं उसी का प्रीमिक्स जो है आपको लेना होगा। और ये हमको ज़रूरत पड़ेगी 500 ग्राम की। दूसरा इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ कर, इसके बारे में जो पूरा प्रोसेस इसका एनालिसिस मैं करके आपको बताऊंगा। सेकंड चीज़ आपको लेना होगा हलमटी सिलारस। तो ये हमने जो है हलमटी सिलारस जो है ऐड कर लिया और ये हमको लेना होगा लगभग लगभग 300 ग्राम। तो ये हमारा हलमटी सिलारस हो गया 300 ग्राम। तो ये हमने हलमटी सिलारस ले लिए हैं 300 ग्राम। और अगला इंग्रेडिएंट्स जो है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे हम तीसरा हमारा इंग्रेडिएंट्स होगा वो हम लिखते हैं। तो यहाँ पे जो है हमको जोस पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। जोस पाउडर हमको ज़रूरत पड़ेगी 100 ग्राम की।
इसके बाद जो है हमारा अगला इंग्रेडिएंट होगा चौथे नंबर पे, फोर्थ नंबर पे, तो वो हम लिखते हैं। सो, यहाँ पे जो है हमें जो है परफ्यूम की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम परफ्यूम ऐड करते हैं। परफ्यूम हमें ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे लगभग लगभग 40 ग्राम का, 40 ग्राम जो है हमने परफ्यूम ऐड कर ली है। उसके बाद जो है हमें फिफ्थ, पांचवा हमारा आइटम्स लगेगा इसमें इंग्रेडिएंट्स। तो पांचवा इंग्रेडिएंट्स होगा हमारा यारा यारा पाउडर, जो कि क्रिस्टल फॉर्म का हमको लेना होगा। यारा यारा हमारा हो गया यहाँ पे। सो यारा यारा हमने ऐड कर लिया है 10 ग्राम, 10 ग्राम एवरेज आपको यारा यारा जो है लगेगी। सो, जो है हमने पांच इंग्रेडिएंट्स जो है लिख लिए हैं। अब इसके जो है कंपोजिशन और इसको किस रीजन से हमने यूज़ किया है और इसके काम क्या क्या है, इसकी ज़रूरतें क्या क्या हैं, उसके बारे में समझते हैं। सो, जैसे कि ब्लैक प्रीमिक्स हमने ऐड किया है क्योंकि मसाला अगरबत्ती आप देखे होंगे तो उसमें चारकोल जो है वो चारकोल के इंग्रेडिएंट से ही बनता है। तो बेसिकली जो है हमने प्रीमिक्स पाउडर लिया है 500 ग्राम का, आधा केजी, हाफ केजी जो है हमने ब्लैक प्रीमिक्स का पाउडर लिया है। मतलब उसमें से आपका सॉडस्ट मिक्स रहेगा, आपका चारकोल भी रहेगा और आपका जो है आ, उसमें गमिंग कैपेसिटी रहेगी, जोस पाउडर रहेगी। तो ये जो है आपको रेडी प्रीमिक्स आप पहले से बना के रख सकते हैं, तो उसको लेना होगा आपको 500 ग्राम। दूसरा हमारा है हलमटी सिलारस। बेसिकली जो है हलमटी सिलारस यही जो है मसाला अगरबत्ती को स्ट्रॉन्ग बनाएगा। और जो है मसाला अगरबत्ती की एक खासियत आप देखे होंगे तो वो एक नमीपन होती है, जैसे कि मैंने दिखाया था आपको, फिर से आपको दिखा देता हूँ एक स्टिक लेके। सो यहाँ पे हम समझते हैं। सो हलमटी हलमटी और हमारा सिलारस ये एक मिक्स आइटम है और एक एक पेस्ट है, बेसिकली एक पेस्ट है। तो इस पेस्ट का हमें यूज़ करना पड़ेगा, जो कि इसका काम क्या होगा, जैसे कि आपका एक फ्रेगनेंस नोट होगा, जो फ्लावर नोट होगा, वुडी नोट होगा, उसको ये मेंटेन करके रखेगा हलमटी सिलारस। दूसरी चीज़ आप देखोगे तो एक नमीपन होती है, जैसे कि अभी भी गीली स्टिक्स हैं आप देख पा रहे होंगे, और ये स्टिक्स मैंने एक हफ्ते पहले बनाई हुई थी। तो एक हफ्ते के बाद भी ये अच्छी तरीके से नेचुरल फॉर्म में है, जैसे कि अभी आप देखोगे तो ही। तो ये हलमटी सिलारस का काम होता है, जो कि इसको नेचुरलपन बना के ये रखेगा।
तो ये चीज़ें समझ में आ गई। और उसके बाद जो है हमारा जोस पाउडर इसमें लगेगा, क्योंकि मसाला बत्ती जो है थोड़ी सी आप देखोगे तो स्टिक जो है मोटी होती है, तो मोटी होने की वजह से क्या है, इसमें जब मशीन हम में चलाएंगे, मशीन में जब हम चलाएंगे तो जितना अच्छा गमिंग कैपेसिटी होगा उतनी अच्छी तरीके से प्रोडक्शन होगा। तो उसके वजह से जो है मैंने 100 ग्राम एडिशनल जो है जोस पाउडर यूज़ किया है। और उसके बाद में जो है परफ्यूम, तो परफ्यूम के बारे में समझते हैं। बेसिकली क्या है, अभी किसी फॉर्म में आप अगरबत्ती बनाओगे, मसाला अगरबत्ती, तो बेसिकली एक परफ्यूम से नहीं बनाओगे। सो उसमें काफ़ी सारे अलग अलग फ्लेवर्स होंगे, कोई वुडी नोट होगा, कोई फ्लावर नोट होगा। सो उस तरीके से जो है आप परफ्यूम ऐड करते जाइए, आपका उस कैटेगरी में जो है मसाला अगरबत्ती तैयार होगी। बेसिक मीन्स मैं अभी जो है बाय the way मान के चलो कि मैंने सैंडल यूज़ किया, तो अभी सैंडल मसाला बत्ती बनेगी। इसमें मैंने जैस्मिन यूज़ किया तो जैस्मिन बनेगी। और अगर इसमें मैंने गुलाब यूज़ किया या फिर मोगरा यूज़ किया या फिर कोई भी फ्लावर नोट यूज़ किया तो उस तरीके से जो है ये चेंज होती जाएगी। ये परफ्यूम जो है आपके अलग अलग नोट के हिसाब से चेंज होते जाएंगे। मतलब जिस नोट, जिस फ्लेवर्स में आपको बनाना होगा उस फ्लेवर का आपको परफ्यूम ऐड करना होगा 40 ग्राम। यारा यारा, जिसके बारे में आप लगातार अभी वीडियोस में देख ही पा रहे होंगे कि यारा यारा के बारे में मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बताई हुई है। यारा यारा एक ऐसा क्रिस्टल फॉर्म का आ, नोट होता है जो कि किसी भी टाइप के, एनी टाइप की अगरबत्ती फार्मूलेशन में सेटअप हो जाता है। और जो है ये नोट को जो है मतलब जो जो हमारे इंग्रेडिएंट्स है उसको मेंटेन करके रखता है और एक अच्छा बूस्टिंग लेके आता है। तो ये हमको लेना होगा खाली 10 ग्राम। अब जो है आपका प्रीमिक्स हो गया, ये हो गया, परफ्यूम्स हो गया, और हमारा एक एक्स्ट्रा जो है जोस पाउडर, परफ्यूम और ये यारा यारा। तो ये पांच आइटम्स को आपको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद अभी ये फार्मूलेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, आगे मैं आपको बताता हूँ। तो अगला चीज़ होता है हमारा पानी। अब पानी का क्या है भाई, मसाला अगरबत्ती हम अगर बना रहे हैं तो पानी डालेंगे तो फिर वो कैसे तैयार होगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे कि अभी हमारा ये छठवां इंग्रेडिएंट्स होगा 6 नंबर का। तो इसमें क्या है देखो, इसको नेचुरल पन बनाने के लिए, मतलब एक स्टिकी फॉर्म में इसको तैयार करने के लिए इसमें हमको पानी बहुत कम से कम मात्रा में देनी होगी। और इसके लिए एक सबसे सटीक उपाय है वो है हमारा गुड़, जो कि एक चिपचिपा पदार्थ है। जैसे कि आप गुड़ से बनी हुई कुछ मिठाई वगैरह खाते होंगे या फिर गुड़ से काफ़ी सारी चीज़ें बनती हैं। सो वो चिपचिपापन जो होता है ना, वो जो है हमें इस फार्मूलेशन में यूज़ करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना है आपको, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ गुड़।
गुड़ प्लस वाटर, तो ये हमें कितना कितना लेना होगा, तो ये मैं आपको एक रेशियो देता हूँ इसका। 200 ग्राम हमको गुड़ लेना है और 200 ग्राम जो है हमको पानी लेना है। तो 200 और 200 दोनों मैंने बराबर इक्वल क्यों लिया, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि गुड़ हमारा होगा और पानी का रेशियो जो है वो बराबर होनी चाहिए। रीज़न क्या है कि दोनों चीज़ें अगर होगी तो पानी की क्वांटिटी जो है वो मेंटेन कर लेगी। और इसको जो है किसी भी बर्तन में आपको थोड़ा सा लेना है 50-50 परसेंटेज के हिसाब से। उसके बाद आपको इसको गर्म करना है। गर्म करने के बाद ये नेचुरली चाशनी जिसको बोलते हैं उसके फॉर्म में आ जाएगी। फिर इसी पानी को जो है आपको इस प्रीमिक्स में यूज़ करना है, जो कि इसको नेचुरल बना के रखेगी और उसके बाद जो स्टिकी होती है वो बना के रखेगी। और तीसरी चीज़ें जो है मशीन में चलने में काफ़ी आसानी से ये प्रोडक्शन करेगी। तो इसका जो है आपको यूज़ करना है। और इसमें हनी भी यूज़ किया जाता है, बट हनी क्या होता है वो काफ़ी कॉस्टली चीज़ें हैं। और ये जो है मसाला अगरबत्ती में अगर आप चाहते हो डालना तो डाल सकते हो, अदरवाइज़ आप गुड़ का यूज़ जो है कर सकते हो। गुड़ एक काफ़ी अच्छी चीज़ ही है और हमारे खाने में बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होती ही है। तो गुड़ काफ़ी महंगा भी नहीं है, काफ़ी जो है सस्ता है, तो गुड़ का आप यूज़ करें। और जो है ये जो है आपका जो इसमें लिक्विड तैयार होगा, जो चाशनी आपकी रेडी होगी, उसको ये प्रीमिक्स में जो है मिलाना होगा। मिलाने के बाद आपका प्रोडक्शन होगा। प्रोडक्शन होने के बाद एक सेकंड स्टेप होता है हमारा पाउडर, जो कि कोडिंग आपको करनी होगी। तो कोडिंग करने के लिए जैसे कि हमने sandal perfume by the way ये बनाना बनाना चालू किए, तो सैंडल का उसमें परफ्यूम डालिए, पाउडर लीजिए। पहले पाउडर में आपको सैंडल का परफ्यूम डालना है। अगर आप चाहते हो कि एक कलर होनी चाहिए उसमें, तो कलर कोडिंग आप कर सकते हो। तो इस तरीके से कलर आप देख रहे होंगे, ऑरेंज कलर मैंने यूज़ किया है, तो ऑरेंज कलर आप डाल दो। और उसके बाद जो है मिक्स करके परफ्यूम, कलर और पाउडर को तीनों को मिक्स करके आपका जो प्रोडक्शन होगा, जो प्रोडक्शन हुआ होगा मसाला अगरबत्ती, उसमें आप कोडिंग कर दीजिए। और जो है इसे आपको धूप में नहीं सुखाना है, नॉर्मल नेचुरल जगह पे आपको रखनी होगी जी, जहाँ पे धूप ना पड़े। धूप अगर पड़ेगी तो क्या होगा, जो इसमें नोट्स होंगे, जैसे कि हमारा परफ्यूम है यारा यारा है, तो उसके जो फ्रेगनेंसेस होगी वो लेस हो जाएंगी। और उसके बाद जो है आप आसानी से इसे पैक करके आपको जिस तरीके से यूज़ करनी है, बेचनी है, तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा फार्मूलेशन रेडी होता है। और उसके बाद मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहता हूँ, ये हालांकि आपका एक बार में सक्सेसफुल नहीं होगा, क्योंकि ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं, इनके जो कॉम्पोजिशन है उसको आपको बैठाने में टाइम लगेगा। और अगर ये फर्स्ट टाइम है आपका तो फर्स्ट टाइम में कभी भी कोई चीज़ सक्सेसफुल नहीं होती, इसके लिए थोड़ा मेहनत आपको करना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम में नहीं बना, सेकंड टाइम में नहीं बना, थर्ड टाइम में ये ज़रूर आपका बनेगा। सो, जितना अच्छा आपका एक्सपीरियंस रहेगा इसके बेसिस में उतना अच्छा आप इसे बना पाओगे। तो उस चीज़ का आप ध्यान रखना। एक बार में लोग बोलते हैं कि एक ही बार में सारा चीज़ हमारा हो जाए, तो एक बार में कोई भी चीज़ किसी भी टाइप की सक्सेसफुल नहीं होती, उसका ध्यान रखें। अदरवाइज़ ये फार्मूलेशन सही है, मैंने प्रैक्टिकली आपको दिखा दिया और प्रोसेस भी आपको कंप्लीट बता दिया। बस इस चीज़ को आप ध्यान रखें, अच्छे तरीके से इसे बनाइए। और जो है आपकी डाया जो मशीन में जब आप चलाओगे तो प्रेशर जो है थोड़ा फास्ट होना चाहिए। उसके बाद जो है इसकी जो थिकनेस वैल्यू है तो थ्री पॉइंट से ऊपर थ्री पॉइंट थ्री या फोर इस टाइप की डाई का आप यूज़ करेंगे। कई लोग ये बोलते हैं कि ज़्यादा काउंटिंग के चक्कर में 2.9 डाल दिए तो ये इसमें नहीं चलेगा, क्योंकि इसका जो प्रीमिक्स है वो काफ़ी लचीला होता है। तो एक सिंथेटिक और एक सॉफ्ट जो है प्रीमिक्स बनेगा, तो उस प्रीमिक्स में जो है जितना अच्छा मोटा स्टिक आप चलाओगे उतना अच्छा प्रोडक्शन होगी, और जितना मोटा स्टिक रहेगा उतना अच्छा ये मसाला अगरबत्ती को माना जाता है। यही इसकी खासियत है। पतली स्टिक में ये अच्छी नहीं लगती। तो ये देखो, मैं अभी जो हमारा साइज़ था, जो मेरा साइज़ था, ये भी 3.3 और 3.4 के डाई में लगभग ये बनी है। तो इस तरीके के जो है आप डाई का इस्तेमाल करेंगे। I hope ये वीडियोस आपको अच्छी ज़रूर लगी होंगी। इसके प्रोसेस मैंने पूरे बता दिए हैं आपको, और मिलते हैं अगले आने वाले किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।